ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको मंगलवार त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा सुनाने जा रही हूँ। त्रयोदशी के दिन जो वार पड़ता है, उसी वार का त्रयोदशी प्रदोष व्रत करना चाहिए तथा उसी दिन की कथा पढ़नी व सुननी चाहिए। मंगलवार प्रदोष व्रत को भौम प्रदोष व्रत भी कहते हैं। रोगों से मुक्ति और स्वस्थ जीवन की कामना हेतु मंगल प्रदोष व्रत करें। मंगल प्रदोष व्रत की कथा इस प्रकार है। सूत जी बोले, अब मैं आपको मंगल त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा सुनाता हूँ। अत्यंत प्राचीन काल की घटना है। एक नगर में एक बुढ़िया रहती थी। उसका मंगलिया नामक एक पुत्र था। वह बुढ़िया हनुमान जी की बहुत बड़ी भक्त थी। वह प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी का व्रत किया करती थी और विधि विधान से उनका भोग लगाती थी। इसके अलावा मंगलवार को न तो वह घर लीपती थी और न ही मिट्टी खोदती थी। इसी प्रकार से व्रत रखते हुए जब उसे काफ़ी समय व्यतीत हो गया तो हनुमान जी ने सोचा, चलो आज उस वृद्धा की श्रद्धा की परीक्षा लें। वे साधु का वेश बनाकर उसके द्वार पर जा पहुँचे और पुकारा, है कोई हनुमान का भक्त जो हमारी इच्छा पूरी करे? वृद्धा ने यह पुकार सुनी तो वह बाहर आई और पूछा कि महाराज, क्या आज्ञा है? साधु वेशधारी हनुमान जी बोले कि मैं बहुत भूखा हूँ, भोजन खाऊँगा, तू थोड़ी सी ज़मीन लीप दे। वृद्धा बड़ी दुविधा में पड़ गई। अंत में हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि हे महाराज, लीपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त जो काम आप कहें वह मैं करने को तैयार हूँ। साधु ने तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बाद कहा, तू अपने बेटे को बुला, मैं उसे औंधा लिटाकर उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊँगा। वृद्धा ने जब यह सुना तो उसके पैरों के नीचे की ज़मीन खिसक गई, मगर वह वचन हार चुकी थी। उसने मंगलिया को पुकार कर साधु महाराज के हवाले कर दिया। मगर साधु ऐसे ही कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने वृद्धा के हाथों से ही मंगलिया को औंधा लिटवाकर उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर दुखी मन से वृद्धा अपने घर के अंदर जा घुसी। साधु जब भोजन बना चुका तो उसने वृद्धा को बुलाकर कहा कि वह मंगलिया को पुकारे ताकि वह भी आकर भोग लगा ले। वृद्धा आंखों में आंसू भरकर कहने लगी, अब उसका नाम लेकर मुझे क्यों चिढ़ा रहे हो? लेकिन हनुमान जी नहीं माने। उन्होंने कहा कि वह मंगलिया को पुकारे। तब वृद्धा ने भोजन के लिए मंगलिया को पुकारा। पुकारने भर की देर थी कि मंगलिया बाहर से हंसता हुआ घर में दौड़ा आया। मंगलिया को जीता जागता देखकर वृद्धा की आँखें खुशी से चमक गईं। उसे बहुत सुखद आश्चर्य हुआ। वह साधु महाराज के चरणों में गिर पड़ी। साधु महाराज ने उसे अपने असली रूप के दर्शन दिए। हनुमान जी को अपने आँगन में देखकर वृद्धा को लगा कि जीवन सफल हो गया। हनुमान जी महाराज ने जिस प्रकार उस वृद्धा की सहायता की और उस पर अपनी कृपा बरसाई, वैसे ही वह सब पर अपनी कृपा बनाए रखें। ओम नमः शिवाय।